सवाई मादुपूर से खबर है सवाई गंज गाउं के शमशान घाट में मृत मिले नो मोर सूचना के बाद फोरस्ट अधिकारी घटना सल पर पहुंचे सबी मृत मोरू को लाया गया समाजी कवानी की आड मादा और एक नर मोर पाय गया मृत जहरीला दाना खिला कर मारने का अंदेशा है गटना सल से अधिकारियों ने संग्रहन किया जहरीला दाना मेडिकल बोर्ड से कल होगा मृत मोरू का पोश्ट माटम एक युवकोई जोरान हिरासत में दिया गया है एक वाइक को भी जब्त किया गया है दो पुरूश और एक महिला आरूपी के तलाज जारी है रामिनों ने आकरोश जताया आरूपियों को कड़ी सजा दिलाने के मांग किया है डोक्टर सीपी मेना के अनुसार जहरेला दाना हो सकता मृरू की मौत का बड़ा खारा तो तस्वीर आपको दिखा रहे हैं सवाई माधोपोर से तस्वीरे हैं सभी मृत मृरू को समाजिक बानी की लाया गया है और कल पोश्ट माटम होगा हलाकि उसके बाद ही ये जानकारी लग पाएगी कि किस वज़े से ये बहुत हुई है लेकिन इस पूरे मामले में एक मोटर साइकल को जब्त किया गया है एक को पकड़ा गया है कुछ की तलाश अभी भी जारिये मेरे से होगी लोकेश जोड़ गें लोकेश जरा बताईए जिनको हिरासत में लिया गया है उनके ओपर आरूप क्या लगाए गये हैं और वो क्या कह रहे है जी जिनरेस में बुरे मामले में बताना चाहुआ है जैसा ही आज अभी देश शाम एक सुचना मिली कि नो मरत मोर सवाई गंज गाओं के समसा जाट चाहँ पड़े दिखाई दिये किसी ग्रामीर ने पुलीस को सूसरा दी उसके बाद सामाजी वानकी काधिकारी वहां मोके पर पहुंचे और प्रत्रम दिख्टा इसमामले में जहरी ले दाना दान का डालकर और इन मोर को मारा गया है उस मामले को लेकर एक ही वफ से पूस्ता जारी उसके हिरासत भी लिया गया है और पिलाल एक महिला और दो पुरस जो आरोपी और भी होना सामया है उनकी तलास जारी है जी लोगे शुक्रिया तमाम जैनकरी हमारे साथ साजा करने के लिए सवाइगंज गाओं के शमशान घाट में ये नो मोर थे जो मृत मिले हैं इनमें आठ मोरनी और एक मोर है अधिकारियों ने जाए मोरों की मौत का बड़ा कारण और अगर जानबुचकर सहरीला तमाम जैनकरी हमारे साथ साजा करने के लिए अब एक पटक शेफ उस वक्त होगा जब पोश्ट मारम की रिपोर्ट सामने आएगी और जो दाना जाँच के लिए जब्द किया गया है उसकी भी जाँच होगी उसके बाद ये तस्वीर पूरे तरीके से साप होती नसर आएगी एक युवक पोई रासत में लिया गया एक बाई जब्द की गई है जबकि दो पूरुशों और एक महिला आरोपी के तलाश की जा रही है सवाई मादोपोर से खबर है जहां नो मोर मुर्टक मिलें